हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है कि डेली मैं आपको एक नई वीडियो के माध्यम से जितने भी पुराने क्वेश्चन हैं, जितने भी पुराने पेपर है मेरे पास, मैं आपको सॉल्व कर रहा हूं और जितने भी क्वेश्चन आपको पूछे जा रहे परीक्षा में उस तरह के क्वेश्चन भी कुछ आपको कवर करके दे रहा हूँ। तो फाइनल दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है 9 नंबर की वीडियो होने वाली है, अर्थात 8 वीडियो मैंने पहले ही कंप्लीट कर दिया है। और यदि आपने 8 वीडियो में से कोई एक भी वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं और हर एक क्वेश्चन का लाभ आप उठा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर हम शुरू करते हैं इसमें 61 से, क्योंकि दोस्तों मैंने पिछले बहुत सारी यहाँ पर क्वेश्चन कवर कर दिया है। इसमें ऐसा नहीं है कि 60 से पीछे वाले क्वेश्चन बताए गए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पिछले मैं आपको डेढ़ दो सौ क्वेश्चन वहाँ पे कवर कर दिया और जितने भी लोग नहीं देखें वो जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, डेली आपको इस तरह की वीडियो मिलती रहेगी। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 61 से शुरू कर रहे हैं। कह रहा है क्वेश्चन की डीसी कंपाउंड मोटर में मुख्य चुंबकीय फ्लक्स पैदा करने हेतु खाली स्थान होते हैं, शंट फील्ड फ्लक्स या सीरीज फील्ड फ्लक्स या शंट फील्ड, शंट एवं सीरीज फील्ड फ्लक्स दोनों, या न तो शंट और न ही सीरीज फील्ड फ्लक्स। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, डीसी कंपाउंड मोटर में जो मुख्य चुंबकीय फ्लक्स होता है, ये जो फ्लक्स पैदा करने के लिए शंट सीरीज फील्ड का और यहाँ पर दोनों का मतलब कि शंट और सीरीज दोनों फील्ड की आवश्यकता होती है। इसलिए यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया है, ये सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बोथ, मतलब कि शंट फील्ड फ्लक्स भी और सीरीज फील्ड फ्लक्स भी। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 62 पे। कह रहा है क्वेश्चन कि शंट मोटर को खाली स्थान के द्वारा चालू किया जा सकता है, मतलब कि ये आपका खाली स्थान है और पूछ रहा है किसके द्वारा हम चालू कर सकते हैं, जैसे कि पॉइंट स्टार्टर हो गया, 3 पॉइंट स्टार्टर हो गया, 4 पॉइंट स्टार्टर हो गया, या यहाँ पर दिया गया है 3 एवं 4 पॉइंट स्टार्टर। तो इसमें से हम किसके द्वारा इसको हम चालू कर सकते हैं। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिएगा। <clears throat> वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान दीजिए। शंट मोटर को 3 एवं 4 पॉइंट जो स्टार्टर होता है दोनों के द्वारा हम चालू कर सकते हैं। और 2 पॉइंट स्टार्टर का जो उपयोग होता है डीसी सीरीज मोटर में और इसका डीसी सीरीज मोटर में परिवर्तक करने के लिए किया जाता है। और जो 4 पॉइंट आपका स्टार्टर होता है उसका प्रयोग कंपाउंड मोटर में भी किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अर्थात क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि शंट मोटर को खाली स्थान के चालू करने के लिए किया जाता है, तो 3 एवं 4 पॉइंट स्टार्टर दोनों के अंतर्गत इसको हम चालू कर सकते हैं। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 63 पे। यदि दोस्तों आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का यदि डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 63 पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन डीसी मोटर की घूर्णन गति सॉरी डीसी मोटर की घूर्णन दिशा ज्ञात करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला नियम है। जैसे कि पहला दिया गया फ्लेमिंग का दायां हस्त नियम, बी ऑप्शन दिया गया फ्लो एम्पियर का दायां हस्त नियम, या फ्लेमिंग का बायां हस्त नियम, या कॉर्क स्क्रू नियम। कौन सा ऑप्शन आपको इसमें सही लग रहा है? चलिए सभी लोग इसका आंसर देने का प्रयास करें। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आपको यहाँ पर ऑप्शन बताते वक्त ही पाँच सेकेंड बीत जा रहा है, आप ऑप्शन को फटाफट देखकर आंसर बताने का यहाँ पर कृपा करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी स्टूडेंट जुड़ पाए और क्लास का लाभ उठा पाए। देखिए दोस्तों, डीसी मोटर की जो घूर्णन दिशा ज्ञात करने के लिए जो हम नियम अपनाते हैं वो आपका फ्लेमिंग का बायां हस्त नियम का प्रयोग किया जाता है। और ये नियम क्या कहता है? ये नियम कहता है कि यदि बाएं हाथ की प्रथम दो अंगुलियां तथा अंगूठे के परस्पर समकोण बनाते हुए इस प्रकार फैलाया जाए कि प्रथम अंगुली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा या द्वितीय अंगुली विद्युत धारा की दिशा को इंगित करे तो अंगूठा चालक की दिशा को इंगित करता है। यही आपका है किसका नियम? ये आपका नियम है बायां हस्त नियम। और यहाँ पर डीसी जो मोटर है इसका घूर्णन दिशा ज्ञात करने के लिए हम इसी नियम का पालन करते हैं। और तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, फ्लेमिंग का बायां हस्त नियम। सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीसी मोटर से प्रेरित होने वाला विद्युत वाहक बल आरोपित विद्युत वाहक बल के लिए सहायक होता है या विरोध करने वाला होता है या न सहायक होता है और न ही विरोधी होता है या आर्मेचर में वृद्धि करने वाला होता है। कौन सा ऑप्शन आपको इसमें सही लग रहा है? चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए, ध्यान से दीजिए दोस्तों, क्वेश्चन का आंसर बहुत सारे लोग गलत दे रहे हैं। देखिए दोस्तों, डीसी मोटर में प्रेरित होने वाला जो विद्युत वाहक बल होता है वो आरोपित विद्युत वाहक बल के लिए विरोध करने वाला होता है, जो कि सूत्र के अनुसार भी आप जान सकते हैं। इसका सूत्र होता है, जो बैक ईएमएफ का सूत्र होता है, ईबी बराबर V minus I A R A से, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर की विरोध करने वाला होता है। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पैंसठ पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीसी मोटर द्वारा स्रोत से ली जाने वाली धारा की गणना का सूत्र है। यहाँ पर आपको सूत्र दिया गया है आई ए बराबर V minus E B upon R A, और इस तरह यहाँ पर बहुत सारे कंफ्यूजन करके आपको इधर उधर दे दिया गया, लेकिन आप सही से सही चूज करके इसका आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। दोस्तों मैंने पहले ही टिक कर दिया था, अर्थात यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, आई ए बराबर V minus E B upon A रे आर ए। अब बहुत सारे लोग पूछेंगे कि यहाँ पर आपका यदि आई ए इसमें है सूत्र में तो आई ओ क्या है और भी क्या है, ई बी क्या है और आर ए क्या है। तो इसको भी दोस्तों मैं कंफर्म कर देता हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पर जो आपका आई ए दिया गया आर्मेचर आपका धारा है <clears throat> और आर ए जो आपका दिया गया आर्मेचर आपका प्रतिरोध है और बी आपका यहाँ पर सप्लाई वोल्टेज है और ए बी आपका विरोधी विद्युत वाहक बल है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर छाछठ पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीसी मोटर का स्टार्टिंग प्रतिरोध सामान्यतः उच्च होता है या बहुत उच्च होता है या लगभग 1000 ओम होता है या लगभग 1 से 10 ओम होता है। चलिए सभी लोग बताइए कितना होता है डीसी मोटर का स्टार्टिंग प्रतिरोध। देखिए दोस्तों, डीसी मोटर का स्टार्टिंग जो प्रतिरोध होता है, यदि हम नॉर्मली बात करें तो लगभग 1 से 10 ओम तक होता है। और डीसी मोटर का जो स्टार्टिंग प्रतिरोध का जो मान होता है वो न्यूनतम मतलब कि 1 से 10 ओम तक रखते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में मोटर के आर्मेचर में प्रतिरोध 1 ओम से कम होने के कारण ज़्यादा धारा लेती है, इसलिए हम धारा से सुरक्षा के लिए आर्मेचर के श्रेणी क्रम में प्रतिरोध का मान लगा देते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन का अनुसार, क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, लगभग 1 से 10 ओम होता है। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सड़सठ पे। कह रहा है क्वेश्चन, यदि कोई डीसी शंट मोटर लोड रहित अवस्था में कार्यरत है और उसकी फील्ड वाइंडिंग ओपन सर्किट हो जाए तो क्या होगा। मतलब कि यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है, यदि आप कोई DC motor, DC shunt motor पर कार्य कर रहे हैं, यदि वो रनिंग कंडीशन में है और इसका जो फील्ड वाइंडिंग है वो ओपन हो जाता है तो क्या होगा उस समय। ऑप्शन दिया गया है आपका, मोटर रुक जाएगी, मोटर की आर्मेचर वाइंडिंग जल जाएगी, या मोटर शोर पैदा करने लगेगी, या मोटर की घूर्णन गति उच्च हो जाएगी। कौन सा ऑप्शन इसमें आपको सही लग रहा है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यदि कोई डीसी शंट मोटर लोड रहित अवस्था में कार्यरत है और उसकी जो फील्ड वाइंडिंग है ओपन सर्किट हो जाती है तो मोटर की जो घूर्णन गति होगी वो उच्च हो जाएगी। अर्थात यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर डी दिया गया है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अड़सठ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है क्वेश्चन कि यदि किसी डीसी मोटर के सप्लाई टर्मिनल्स को आपस में बदल दिया जाए तो क्या होगा। यहाँ पर सप्लाई टर्मिनल्स को आपस में बदलने की बात कर रहा है। तो दोस्तों आपने एक सूत्र का जिक्र किया होगा मैंने कभी, यहाँ पर एन बराबर होता है ई बी गुणे sixty A upon phi Z N P, ठीक है। अर्थात यदि किसी डीसी मोटर के सप्लाई टर्मिनल्स को आपस में हम बदल दें तो मोटर की घूर्णन दिशा वही रहेगी जो डीसी मोटर की घूर्णन गति, अर्थात इस सूत्र से हम ज्ञात भी कर सकते हैं। यदि इस पर कोई भी सवाल भी आपको आता है तो आप मैं कवर करके ज़रूर बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही जल्द दोस्तों इस पे हम बहुत सारे क्वेश्चन भी आपको सॉल्व कराने वाले हैं, जो कि सवाल टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इसको ध्यान रखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस तरह की आपको वीडियोज मिलती रहेगी। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि इस पर आपको सवाल भी दिए जाएंगे, तो यहाँ पर मैंने एक कवर किया था जो कि दिया गया है कि 120 वोल्ट पर कार्य करने वाली डीसी मोटर में विरोधी विद्युत वाहक बल का मान यदि 110 वोल्ट हो तो 0.5 ओम प्रतिरोध वाले आर्मेचर में कितनी धारा प्रवाहित होगी। तो सबसे पहले तो आप दोस्तों सवाल को ध्यान से पढ़िए और इसमें देखिए कि आपको दिया क्या गया है। तो इसमें दिया गया है 120 वोल्ट, मतलब कि V का मान हमारा कितना दे दिया गया है 120 वोल्ट। डीसी मोटर में विरोधी विद्युत वाहक का मान मतलब कि ईबी, विरोधी मतलब कि बैक ईएमएफ का जो पूछ रहा है, विरोधी विद्युत वाहक बल ई को हम ईबी से डिनोट करते हैं, तो ईबी 110 दिया गया है और यहाँ पर हमारा आर का मान दे दिया गया कितना 0.5 ओम। ठीक है दोस्तों, देखिए अब हम क्या करेंगे, हम उसी सूत्र से लगाएंगे, अर्थात आई बराबर V minus E B upon R A. इसी सूत्र से हम लगाएंगे और आसानी से हम ज्ञात भी कर पाएंगे। V का मान 120 है तो 120 इसके जगह रखेंगे, ई बी का मान 110 है तो 110 रखेंगे ई बी की जगह, और आर ए का मान हमारा 0.5 है। तो फटाफट रख लीजिएगा दोस्तों और इसका जो सही आंसर आ जाएगा, इसको आप पहले करेंगे तो 120 माइनस 110 तो 110 बटे आपका 0.5 हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका 20 एम्पियर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो ए दिया गया है, ये ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 70 पे। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी मोटर में आर्मेचर ड्रम को लिमिटेड बनाया जाता है, जिससे कि यहाँ पर ऑप्शन दिया गया हिस्टेरिसिस क्षति का मान कम कर रहे या एसी धारा क्षति का मान कम का मान कम रहे या आर्मेचर में इंडक्टेंस का मान कम रहे या आर्मेचर का वजन कम रहे। चलिए सभी लोग इसका आंसर बताइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी लोग इसका आंसर बताने का प्रयास करें। तो देखिए दोस्तों, डीसी मोटर में आर्मेचर ड्रम को लिमिटेड बनाना, बनाया जाता है, क्यों? क्योंकि एसी धारा क्षति का जो मान है कम करने के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है कि एसी धारा क्षति का मान कम रहे इसलिए किया जाता है लिमिटेड। तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पे। कह रहा है क्वेश्चन, किसी वैद्युतिक मोटर की नेम प्लेट पर की शक्ति होती है, शाफ्ट पर उपलब्ध शक्ति या मोटर द्वारा ली गई शक्ति या इनपुट शक्ति या कुल शक्ति।
सभी लोग इसका आंसर बताइए, कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं, जो ऑप्शन आपके सामने है और क्वेश्चन भी आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों, किसी वैद्युतिक मोटर की नेम प्लेट पर शाफ्ट पर उपलब्ध जो शक्ति होती है वो अधिक होती है और किसी विद्युत मोटर की जो नेम प्लेट पर जो अंकित शक्ति का, आ, का मान जो उपलब्ध होता है वो कुल शक्ति आपका होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर बहत्तर पे। क्या रहा है question, cumulative compound DC motor में लोड बढ़ाने से क्या होगा, घूर्णन गति बढ़ती है या घूर्णन गति घटती है या टार्क घटता है या घूर्णन गति एवं टार्क दोनों बढ़ते हैं। कौन सा ऑप्शन आपको यहाँ पर सही लग रहा है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कम्युलेटिव कंपाउंड डीसी मोटर में लोड बढ़ाने से घूर्णन गति जो है घटती है, लेकिन कम्युलेटिव कंपाउंड डीसी मोटर की गति लोड वृद्धि होने पर शंट मोटर की अपेक्षा से अधिक होती है और सीरीज मोटर की अपेक्षा कम करती है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तिहत्तर पे। कह रहा है question, differential compound DC motor की गति लोड विशेषता खाली स्थान के समान होती है, सीरीज मोटर के या शंट मोटर के या कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर के या इनमें से कोई नहीं। चलिए सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, डिफरेंशियल कंपाउंड डीसी मोटर की जो गति होती है, जो गति लोड होती है, वो विशेषता किसी भी मोटर के सामने नहीं होती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों लोड धारा वृद्धि के साथ साथ मोटर की जो गति में भी क्या होती है, वृद्धि होती है। और इसका कारण ये है कि लोड वृद्धि से मोटर का जो परिणामी फ्लक्स होता है वो घटता रहता है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है, अर्थात इनमें से हमारा कोई भी ऑप्शन सही नहीं दिया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पे। कह रहा है question, shearing machine, punch machine, press machine, elevator, conveyor एवं रोलिंग मिल के लिए सर्वाधिक उपयोगी मोटर है, सीरीज मोटर या शंट मोटर या कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर या डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? देखिए दोस्तों, shearing machine, punch machine, press machine, elevator, conveyor एवं रोलिंग जो मिल दिया गया है, इसके लिए हम ज़्यादातर जो उपयोगी मोटर में लाते हैं कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर ही लाते हैं। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो सी दिया गया है, ये सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, चार बिंदु वाले स्टार्टर का प्रयोग मुख्यतः निम्न प्रकार की मोटर के साथ किया जाता है। किस प्रकार की मोटर के साथ किया जाता है? तो दोस्तों ऐसा क्वेश्चन पूछे तो आप साफ कहिएगा कि चार बिंदु वाले स्टार्टर का जो प्रयोग होता है सामान्यतः जो अधिक घूर्णन गति जो नियंत्रण करने वाली जो मोटर होती है अर्थात कंपाउंड मोटर के साथ किया जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इस मोटरों में अधिक गति परिवर्तन की आवश्यकता होती है, इसलिए किया जाता है। तो यहाँ पर सही हो जाता है हमारा क्वेश्चन के अनुसार जो यहाँ पर नीचे हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर डी, ये डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी सीरीज मोटर में फील्ड डाइवर्टर प्रतिरोध प्रयोग करके मोटर की घूर्णन गति परिवर्तित की जा सकती है। यह गति परिवर्तन होता है सामान्य से अधिक गति के लिए या सामान्य से कम गति के लिए या सामान्य से अधिक एवं कम दोनों प्रकार की गति के लिए या अनंत गति परिवर्तन के लिए। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए, कौन सा ऑप्शन आपको इसमें सही लग रहा है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, डीसी सीरीज मोटर में फील्ड डाइवर्टर प्रतिरोध आ, का प्रयोग करके मोटर की घूर्णन जो गति है उसको हम परिवर्तित कर सकते हैं और यदि गति परिवर्तन सामान्य से अधिक के लिए भी ज़्यादातर प्रयोग इसका किया जाता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन के अनुसार सामान्य से अधिक के लिए, ठीक है, इसको हम कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन, वार्ड लियोनार्ड विधि से मोटर की घूर्णन गति का नियंत्रण किया जा सकता है। दोस्तों वार्ड लियोनार्ड विधि से मोटर की जो घूर्णन गति है उसको हम नियंत्रण दोनों दिशाओं में और सामान्य से कम और अधिक के लिए थ्री फेज मोटर और द्वारा इसको प्रचलित भी किया जाता है। तो दोनों को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कि दोनों दिशाओं में सामान्य से कम अथवा अधिक गति के लिए। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अठहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन, इंसुलेशन प्रतिरोध नापा जाता है मेगावाट में या मेगा ओम में या किलो ओम में या किलो वोल्ट में। दोस्तों इंसुलेशन जो प्रतिरोध होता है मेगा ओम में मापा जाता है और विद्युत रोधक जो प्रतिरोध होता है उसको मेगा ओम में ही मापा जाता है। तो दोनों को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर उनासी पे। कह रहा है क्वेश्चन, विद्युतीय मोटर की बीयरिंग द्वारा अत्यधिक शोर पैदा करने का कारण क्या है। यहाँ पर रीजन पूछ रहा है दोस्तों। तो आप सभी को मालूम है यदि कोई मोटर है, यदि वहाँ पर ज़्यादा खरखराहट की आवाज़ आ रही है तो वहाँ पर जो बेयरिंग होता है वो फूटा होगा, जिसके कारण ज़्यादातर शोर होता है। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ग्रीस ना होना या बेयरिंग उसमें टूटा हुआ हो, इसके कारण भी हमारा शोर होता है। क्लियर हो गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी मारेंगे। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अस्सी पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीसी मोटर या जनित्र में डीसी कॉइल प्रयोग करने का उद्देश्य है, क्यों कॉइल प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों डीसी मोटर या जनित्र में डीसी जो कॉइल होता है उसका प्रयोग करने का जो उद्देश्य होता है आर्मेचर में आंतरिक जो संतुलन होता है उसको स्थापित करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर सही हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर कि आर्मेचर में यांत्रिक संतुलन स्थापित करने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए यहाँ पर आपको इतने ही क्वेश्चन कवर किए गए थे। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। पसंद आएंगे तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए अर्थात Satya Excellent यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए उनसे रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब कर ले। आपको इस तरह की डेली वीडियोज मिलती रहेगी और आप अच्छा अंक प्राप्त कर पाएंगे।